कि असलाम अलेकूम कैसे हैं आप सब लोग आज मैं लोग कर रही हूं जो के निकी टुटोरियल से इंस्पायर लोग है सबसे पहले तो मैंने फ्लोर मार्की पैंसिल ली है जिसको मैं कार्फ कर रही हूं हुआ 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 है इसको मैं अपनी आई पर जो कर रही हूं जिस तरीके से हम आई शेट लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से एक लाइन डौ करेंगे क्योंकि बहुत परसाइज आई मेकप लोग है तो इसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा समहाल के जो है पैंसिल को चलाना होगा अब हमने अगाउक लाइन डौ कर ली है और मैं इसके अंदर अब यही कलर इसी पैंसिल का फिल कर रही हूं हालो ओवर लेट पे लगा रही हूं क्योंकि यह पैंसिल का शेड जो है पैंसिल का कलर यह पैंसिल के फिलेंग हमारी आई बेस का आई बेस होगी अब मैं अपनी आग को यहाँ पर जादा खुल लही हूं ताके मैं इसको अच्छे से ड्रॉव कर लूँ इस लूप लूप के लिए मैं ग्लैमर स्पेस के आई शेडव वैलेटी उस करूंगी और उसमें से मैं यह डा ग्रीन लोंगी जो कि थोड़ा सा शेमरी है और मैं यह अपनी लिट पर अप्लाय करूंगी जहां जहां हमने पैंसिल अप्लाय किती यही शेड हम आल ओवर लिट पि लगाएंगे अब मैंने यहाँ पर लाइट लिया है उसी पैलेट में से अब वह मैं अपने लिट के सेंटर में अप्लाय कर रही हूं इसको थोड़ा सा लाइट एफेक्ट देने के लिए यह मैंने ब्लैक लाइट हाइलाइट बी एच कॉस्मेटिक के इस्तपाल की है इसको मैं अपने इनर कॉर्णर पर लगा रही हूं दोबारा ग्रीन शेट अप्लाय करूंगी और वो डार्क ग्रीन कलर जो हमने पहले अप्लाय किया था उसको और थोड़ा से नहांस करूंगी ब्रॉब उनको हाइलाइट करूंगी उसी ब्लैक लाइट हाइलाइट पैलिट से जोके बी एच कॉस्मेटिक्स की है मैं अपनी वाटर लाइन को लाइन कर रही हूं बोल जो इसकी कोल पैंसिल से मेबिलीन का मस्तारा यूज कर रही हूं और यह हमारा लुक हो गया कंप्लीट उमीद करती हूं आपका पसंद आएगा सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए अंटिल रैन लापिस और लाइए लाइबा लुक हूं